राहूल गांदी ने वाइनाट से नामांकन भरा प्रियंका के साथ एक घंटे रोड शो किया, दिल्ली में खड़गे ने घर घर कारेंटी केमपेंड लॉंच की आप देख रहे हैं देख खबरदार न्यूस, ये न्यूस चैनल नहीं आपकी आवाज है, आवाज ऐसी जिसे ना कोई दबा सकता है ना जुका सकता है, हम करते हैं सब को खबरदार लोगसबा चुनाओ 2024 के लिए कांग्रेस नेता राहूल गांदी ने बुदवार को केरल की वाइनाट सीट से नमंकन दाखिल किया, इससे पहले उन्होंने बेहन प्रियंका गांदी के साथ एक घंटे का रोड शो किया, इस दोरान राहूल ने छेतरी की जंता से कहा कि आपक अंकन दाकिल कर दिया, इस सीट से भाजप्रा ने केरल की प्रदेश अत्यक्ष के सुरेंडरन को मैदान में उतारा है, उधर दिली में कॉग्रेस ने पार्टी की पांच न्याए 25 गैरेंटी को देश के लोगों तक पहुँचाने के लिए घरघर गैरेंटी कैंपेंज शु पार्टी के कारेकरता कम से कम आठ करोड घरों में गैरेंटी कार्ट पहुचाएंगे, वो लोगों को बताएंगे कि हमारी सरकार आने के बाद हम क्या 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 काम करेंगे, उन्होंने आगे कहा कि हम लोगों को गैरेंटी देते हैं कि हमारी सरकार हमेशा गरीबों के साथ रहेगी और गरीबों के लिए काम करेगी देश की राजदानी दिल्ली में नौर्थ इस्ट संसादी सीट में आज जो कॉंग्रेस गैरेंटी कारण हम डिस्ट्रिब्यूट कर रहे हैं यह सारे देश में हम एक संदेश देने के लिए कि हमारे जो पांच गैरेंटीज है और उसके तहट पच्चीस गैरेंटीज सारे देश में हम करने के लिए पहले सी देश देश सामने हमने यह मुद्दा रखा है कास करके जहां के दिल्ली प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी के अधेक्ष कॉंग्रेस के कारे करता इन गैरेंटीज के कार्ड को इन गैरेंटीज के कार्ड जो है यह कार्ड हमारे लोग घर-घर पाटेंगे लोकों से मिलेंगे और उनको बताएंगे कि हम हमारी सरकार अलाइंस की सरकार आने के बाद हम लोगों को यह जारेंटी लेते हैं कि हमारी सरकार हमेशा गरीबों के साथ रही है और गरीबों का काम करेंगे इससे पहले भी हमारी बगर गैरेंटी बोलते हुए हमने गैरेंटी के प्रोक्राम दिये जैसा की मन्रे का जैसा की एड्यूकेशन का जैसा की आर्टी आए जैसा की पुट सेक्यूरिटी आक्ट यह सारी चीजे हम कभी नहीं कहा था कि हम एक आने वाले इलेक्शन में करने वाले सरकार आने के बाद यह प्रोक्राम हमने हाथ में लिए और कामियाबी के साल सारे देश के लोकों को हमने इसका फाइदा दिया खडगे ने आगे कहा कि मोधी जी अपनी गैरिंटी की बात करते हैं लेकिन नकी गैरिंटी कामियाब नहीं मिली उनकी गैरिंटी लोको नहीं मिली लेकिन लोगों को नौकी नहीं मिली। उन्होंने 15, 15,000,000,000 रुपे देने का वादा किया लेकिन ये गरेंटी भी पूरी नहीं की। खरगे ने आरोब लगाया कि किसानों से किये वादे भी मोदी सरकार ने पूरे नहीं किये। राहुल ने वाइनाट की जन्ता से कहा आपका सांसत सदस्य होना मेरे लिए सम्मान की बात है मैं आपके साथ एक मतदाता की तरह व्यवाहर नहीं करता हूँ मैं आपके साथ वैसा ही व्यवाहर करता हूँ जैसा मेरा छोटी बहन प्रियंका के साथ व्यवाहर है वाइनाट के घरो मेरी पहने मा पिता और भाई हैं और इसके लिए में आपका तही दिल से धन्यवाद देता हूं लाइक वी दू फामीली आव रेसीव लव अव एक्षिंट इंच चिंच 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 आफ लेंट गड़ाई थो माज प्रदर्दर्दर्दीर साथ it has been an honor for me to be your member of parliament I don't treat you and think of you like an electric I treat you and think of you the same way I think of my little sister Priyanka over here in the houses of Vainar I have sisters I have mothers I have fathers I have brothers and I thank you from the bottom of my heart for that we have a lot of people भी करेंगे इस अभ्यान में हम आठ करोर परिवारों तक गैरंटी कार्ड पहुंचाएंगे हमारे पांच न्याई पचीज गैरंटी जो भारत जुड़ो यात्रक भारत जुड़ो न्याय यात्रक के समय में कॉंग्रेस अध्यक्ष ने और रहूल जी ने उसकी गोश्टना की थी उसके उसके लिए एक कार्ड बनाया है और आज कार्ड का वितरन का अभियान आज से यहां से शुरू होने वारे जिल्ली की सभी साथों सीट इंडिया एलाइन जिसने जा रहे हैं शट प्रजिशन कॉंग्रेस की भारत जोडो न्याय यात्रा का समापन 17 मार्च को मुंबई में हुआ यहां के शिवाजी पार्क में हुई सभा में राहूल गांदी ने कहा था कि राजा की आत्मा EVM, CBI, ED, Income Tax में है इसी के दम पर वो नेताओं को डरा कर भाजपा में शामिल करा रहे हैं कॉंग्रेस, शिव सेना, NCP, SCP के लोग यूँ ही चले गए वे सब डर कर BJP में गए हैं नरेंद्र मोदी मुखोटा हैं जैसे बॉलिवूट के एक्टर एक्टरसिस हैं उनसे कुछ करने को कहा जाता है वैसे ही मोदी हैं उनकी 56 इंच की छाती नहीं है खोकला व्यक्ति है मैं सिस्टम को अंदर से जानता हूँ इसलिए वो मुझसे डरते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अपने सपनों का घर बना रहे हैं एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशन्स आप के लिए तैयार है मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकरशक वास्तु कला और विशशग्य वास्तु परामर्ज तक हम आपके सपने को साकार करते हैं वास्तु कला वास्तु और हुनर इतने बढ़ियां दिये गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन क को चमकाएं प्लीज विजिट दा मांटेन कैफे एंड बेकरी फॉर फास्ट खूड नियर बाइस सुहागी बाइपास